प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं कुछ शब्द लेकर आया हूँ जिनके लास्ट में, अंत में ये आता है, तो इसमें उच्चारण में कुछ संदेश हो जाता है, तो मैं थोड़ा इनका उच्चारण भी करके बताऊंगा। हालांकि इतना स्पष्ट वाग्यंत्र मेरा नहीं है कि प्रत्येक वर्ण का यथा उचित उच्चारण कर पाऊँ, क्योंकि हर एक का कंठ और वाग यंत्र अलग अलग होता है। लता मंगेशकर जैसे कोई उच्चारण करके लय नहीं दे सकता। चलो फिर भी मैं प्रयास कर रहा हूँ। एक दूसरी गड़बड़ मुझसे ये हो जाती है कि मैं थोड़ा जल्दी बोलता हूँ तो मेरा वाग यंत्र तो वैसे ही लड़खड़ा जाता है। फिर भी मैं आपको बता दूंगा कि इनका उच्चारण स्थान है कहाँ से, बोला कहाँ से जाएगा। और अगर आप मुझसे ज़्यादा बेहतर, बढ़िया, सरस बोल सकते हैं तो आप बोल लीजिए, मैं आपको स्थान बता देता हूँ, ठीक है। स्थान बता देने के साथ साथ मैं इन शब्दों का वर्ण विच्छेद भी बता रहा हूँ, ठीक है, और साथ में इनका अर्थ भी बताने का प्रयास करूँगा। तो लीजिए शुरू करते हैं। चाणक्य। अगर एक बार में मेरा उच्चारण सही नहीं आया तो दूसरी बार बोल दूंगा। चाणक्य, आधा क और ये, ये की आवाज़ आएगी, क की नहीं आएगी। चाणक्य, चा अणे, आधा क तो बोला ही नहीं जाएगा, ठीक है, सीधा ये पर जोर पड़ेगा, ये पर। चाणक्य, तो ये च आधा फिर आ, ठीक है, अणे आधा और ए, क आधा और आगे ए नहीं है, सीधे ये और फिर ए, चाणक्य, ठीक है। इसको कौटिल्य बोलते हैं। कौ के कई को कौ, कौटिल्य, कौटिल्य। भोज्य, भो आधा जय और ये जय पर जोर नहीं पड़ेगा। अगर जय पूरा कर दूं तो इसका उच्चारण होगा भोजय, भो जय ये भोजय। जैसे जय लिखते हैं ना, जय ये जय, जय हो, जय हिंद, जय, ये बोलते हैं ना, समझ में आया आपके, जय। तो अगर भो, भो पूरा जय कर दूं तो भोजय, भोजय, ये जय बोला नहीं जाएगा, ये पर जोर पड़ जाएगा सीधा ही। तो भोज्य, भ ओ जय, जय के आगे ए नहीं है, सीधे ये और ए, ठीक है, ये पूरा है तो इसके ए आ जाएगा, ये पूरा नहीं है तो यहाँ ए नहीं आएगा, ठीक है, समझ में आ रही है। आगे देखो, भाज्य, भ और आ, जय, ये और ए, जय, भाज्य, ठीक है। भोज्य का मतलब होता है भोग करने योग्य, भोग मतलब उपयोग करने योग्य, ठीक है, और भाज्य मतलब जिसका विभाजन किया जा सके, ठीक है ना, विभाजन हो सके, भाज्य, ठीक है। भविष्य, ये जो श, श षटकोण श, इसका उच्चारण आज मेरे पास बोर्ड नहीं है तो मैं आपको अपना चेहरा नहीं दिखा सकता, मैंने हाथ में ही मोबाइल पकड़ रखा है, बोर्ड नहीं है मेरे पास, बस कॉपी पर ही बता रहा हूँ। ये षटकोण श, श, ये मतलब मूर्धा से बोला जाता है, मतलब दंत्य के ऊपर जो है तालु, और तालु से ऊपर जो मुंह का खोखला भाग है वहां से जीभ पलट कर आती है, तो भविष्य, भविष्य, ठीक है। भ ए व ई श ये ए, ये इसकी आवाज पूरी आएगी, भविष्य, ठीक है। पाठ्य, अगर ये हलंत हटा दूं तो ये जगह पाठई, पाठ है, ये तीनों पर बराबर जोर पड़ेगा, पाठई। लेकिन ये ठ आधा है तो सीधे ये पर जोर पड़ेगा, पाठ्य, पाठ्य पुस्तक। इसको कई बार यूं भी लिख देते हैं, है ना, ये एक ही बात है। कई बार जैसे होता है ना चिन्ह, ची आधा है और न, चिन्ह, न पर आवाज आएगी, तो कई बार हम क्या करते हैं, ये इस हलंत को हटाकर इसके पैर में भी लगा सकते हैं, ठीक है, बताया हुआ है मेरा पीछे के वीडियो में, ठीक है। तो ऐसे ही इसको यूं लिख सकते हैं। आगे देखो प्राप्य, प्रा ये पे आधा है, रा पूरा है, मतलब रे पूरा है आ से, तो प्रा और प्य, प्राप्य, प्राप्य, ठीक है। प्राप्य का मतलब होता है प्राप्त करने योग्य, ठीक है। ये है वे वही दो मात्रा ना, तो वैश्य, वैश्य, ये अपने चार जो वर्ण होते हैं ना, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये, ठीक है। और ये वश्य, वश्य मतलब अधीनस्थ, जिसको वश में किया गया हो, वश्य, ठीक है। अब है चई, चे चई, दो मात्रा है ना, तो चैतन्य, चैतन्य, चे आधा, ये ए नहीं है, ऐ है, दो मात्रा वाला, एक मात्रा होती ना, अगर चे होता ना चेतना, चेतना, तो चे आधा और ए होता, अब ये चई है तो ऐ आएगा, ठीक है ना, तो चैतन्य, ठीक है। ते आधा और ए, ते के साथ ए है, न के साथ नहीं है, ये के साथ है, ठीक है। अब देखो ऐक्य, ये ऐ है, ए नहीं है, ऐ, ऐक्य, के और ये ऐक्य, ठीक है। आधा के इसके साथ स्वर नहीं है, ये के साथ ए स्वर है, तो ऐक्य। ये है नेपथ्य, न ए प ए, थ के साथ ए नहीं है, ये के साथ ए है। नेपथ्य का मतलब होता है रंगमंच के पीछे का स्थान। स्टेज होता है ना, स्टेज जहाँ नाटक वगैरह होते हैं, स्टेज, स्टेज के पीछे पर्दा लगा होता है ना, तो वहाँ वो क्या क्या है, जो कलाकार होते हैं वो ड्रेस वगैरह बदलते रहते हैं अपनी, तैयार होते रहते हैं आगे के सीन के लिए, उसको बोलते हैं नेपथ्य। सुन यही बात। फिर है सामर्थ्य, सामर्थ्य, इसमें थे और रे दोनों आधे हैं, तो सा मैं इनकी पूरी आवाज आएगी, फिर ये की पूरी आएगी, इन दोनों की थोड़ी सी आएगी। सामर्थ्य, तो से आ मैं ए थे, थे के साथ कुछ नहीं है, फिर रे के साथ कुछ नहीं, ये पहले आएगा ना, तो रे के साथ भी कुछ नहीं, फिर ये के साथ ए है, सामर्थ्य, सामर्थ्य।
फिर ये नासिक्य, नासिक्य इसका मतलब होता है नाक से उत्पन्न, कहते हैं ना नासिक्य वर्ण, जिन वर्णों का उच्चारण नाक से होता है, ठीक है ना, नासिक्य वर्ण। तो न आ से छोटी ई, के के आगे कुछ भी नहीं है स्वर वगैरह, ये के आगे है नासिक्य, नासिक्य, ठीक है। आगे देखो, इसको देखो, ये जो बिंदी है ना, ये न नहीं है, ये इसी का क का पंचम है। क का पंचम क्या होता है? ये ग, ये ये वाला, ये ये अड़ा ये नहीं है, ठीक है, ये अपने गलत लिखते हैं, हिंदी में ये है ही नहीं, हिंदी में ये दो है, एक ये और एक ये, ये डे डमरू डे और ये ग ग, ठीक है। तो अजिंक्य, अजिंक्य, तो ए जे ई पर लगा दो भले एक बार, क के साथ कुछ नहीं है, ये के साथ है, इसको यूं ना लिखो तो यूं लिख दो, ए फिर जे आधा छोटी ई और ग आधा, ये ठीक है ना आधा, और क आधा और ये और ए, ठीक है। अजिंक्य। औचित्य, औ च छोटी ई त के साथ कुछ नहीं है, ये के साथ है, औचित्य, औ औचित्य। खाद्य, इसको यूं भी लिख सकते हैं, मतलब पैर में लगा सकते हैं इसके, जैसे पाठ्य में लगाया था ना वैसे ही। तो ये है खाद्य, ये पर जोर पड़ेगा, अगर ये हटा दूं हलंत तो यह खादई, खादय, ये खादई। अब है खाद्य, ख आ द ये ए, खाद्य। ये नद्य, साथ में इनका अर्थ बताता चलूं मैं। नेपथ्य तो बता ही दिया मैंने, रंगमंच के पीछे का स्थान। इसके साथ ही एक और देख लो, ने हटा दें, सीधे ही पथ्य रखें, पथ्य, तो ये होता है मार्ग का, और पाथे होता है मार्ग में खाया जाने वाला भोजन, पाथे ही बोलते हैं उसको। जब पहले रास्ता तय करते थे ना, पैदल जाया करते थे, तो साथ में कुछ ना कुछ खाने को लेते थे, तो उसको पाथे ही बोलते थे, मार्ग में खाया जाने वाला भोजन आदि कुछ भी है ना, तो पाथे ही। ये पथ से बना है पथ्य, ठीक है, ये नेपथ्य अलग चीज है, ये रंगमंच के पीछे का स्थान। सामर्थ्य मतलब शक्ति वगैरह, ठीक है ना, सामर्थ्य है कि नहीं। नासिक्य और अजिंक्य का मतलब है जिसको पराजित नहीं किया जा सके, अजिंक्य। औचित्य मतलब उचित होने का भाव। खाद्य खाया जाने योग्य। नद्य यानी नदी से संबंधित या नदी से उत्पन्न, नदी से उत्पन्न या नदी संबंधी, ये दो अर्थ निकलते हैं। स्वास्थ्य, इसको देखो, स्वा, ये तो होता है सवा, सवा, और अब से आधा है तो सीधा वा पर जोर पड़ेगा, स्वा, फिर इन दोनों पर जोर नहीं पड़ेगा, सीधा ये पर, स्वास्थ्य, स्वास्थ्य, स्वास्थ्य। तो से आधा आगे स्वर नहीं है, फिर वे के आगे आ स्वर है, फिर से के आगे कोई स्वर नहीं है, फिर थ के आगे कोई स्वर नहीं है, या के आगे ए है, तो इनकी आवाज कैसे आएगी? स्वास्थ्य। ये उद्देश्य, कैसे बना ये? उ, द आधा, फिर नीचे एक द और है ना, उस पर एक ही मात्रा है, तो द के साथ ए, फिर आधा श और ये और ए, उद्देश्य, ठीक है, उद्देश्य। अब इनका उच्चारण देख लो। मध्य, माध्य, मध्य यानी बीच का, माध्य यानी औसत, साध्य यानी लक्ष्य जिसको साधन करना होता है, दिव्य यानी अलौकिक यानी खूबसूरत, अति सुंदर, भव्य, दिव्य से बन गया दिव्या, आ प्रत्यय जुड़ गया, दिव्या यानी अप्सरा यानी अलौकिक नायिका, ठीक है। मूल्य, इनका उच्चारण देखो, मध्य, माध्य, साध्य, दिव्य, दिव्या, मूल्य, सत्य, सत्य, ते। अगर ये पूरा हो जाए तो ये जगह सतही, से, ते, ये तीनों पर बराबर ज़ोर पड़ेगा। अब ये पर पड़ेगा, ते पर नहीं पड़ेगा, तो सत्य, सत्य, शिष्य, शिष्या, नित्य, नित्या, नित्यानंद, निवास्य, निवास्य मतलब निवास करने योग्य, ठीक है ना। नित्य होता है निरंतर या शाश्वत या अविनाशी, जिसका विनाश न हो, जो नित्य बना रहे, नित्य हमेशा, निरंतर, लगातार, शाश्वत, ठीक है ना। नित्य से बन गया नित्यानंद, ठीक है। नित्य मतलब अनंत, ठीक है। निवास्य रहने लायक, हास्य, हास्य, भाष्य, भाष्य, ये शायद दूसरा ना, तो जीव ऊपर से पलट कर आएगी भाष्य। भाष्य का मतलब होता है कथन या सूत्र ग्रंथों की जो विस्तृत व्याख्या की जाती है ना, उसको बोलते हैं भाष्य, ठीक है ना। बहुत सारे भाष्य लिखे गए हैं, भाष्यकार बहुत सारे हैं। तुल्य, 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 सामान्य, सामान्य, वाक्य, वाक्य, व्यय, इसको कैसे बोलेंगे? व्यय। अपने बोलते हैं ना, आय होता है आमदनी, व्यय होता है खर्चा, आय व्यय का लेखा जोखा करना चाहिए, है ना। मुख्य, वाच्य, राज्य, साम्राज्य, राज्य, साम्राज्य, नाट्य, पाठ्य, चित्य। वाच्य मतलब वाचन करने योग्य, वाचन मतलब कहना, मतलब बताना या पढ़ना। अपने बोलते हैं ना, वहां मैं गया था तब वहां कथा वाचन चल रहा था, ठीक है ना। यानी कथा, मारवाड़ी में बोलते हैं कथा बांची जा रही थी, कथा पढ़ी जा रही थी, कथा बोली जा रही थी, है ना, वाच्य। नाट्य मतलब संवांग करना, संवांग यानी अभिनय, अंग्रेजी में बोलते हैं एक्टिंग, है ना। पाठ्य, नित्य, औचित्य, उचित है या नहीं ये देखना, औचित्य।
तथ्य, तथ्य मतलब होता है यथार्थ, यानी फैक्ट, यानी डाटा। अपन कहते हैं डाटा दो, अब डाटा ही मिल गया तो क्या गलत है उसमें, संदेह है ही नहीं, पूरा डाटा ही आ गया फिर संदेह नहीं होता ना, तो यथार्थ होता है। यथार्थ मतलब फैक्ट बात, यानी वास्तविक घटना, ये होता है तथ्य। ये है कथ्य, कथ्य मतलब जिसको कहा जाए, कहने योग्य, यानी कथनीय। ये तथा कथ्य, तथा कथ्य कह दो कई बार आता है तथा कथित, ये उस समय प्रयोग में लेते हैं जब कोई इसी नाम से प्रसिद्ध हो जाए, परंतु ऐसा होना उसके लिए थोड़ा विवादास्पद हो, तब तथाकथित का प्रयोग करते हैं। इसके लिए बोलते हैं नैरेटिव, इंग्लिश में बोल देते हैं। ऐसे बोलते हैं ना, देश का तथाकथित नेता, है ना, जो पहले से विवादास्पद हो, है ना, तो उसके लिए आता है तथाकथित, ठीक है। सो कोल्ड भी बोल देते हैं। इसका मतलब होता है वृत्तांत, आख्यान, किसी का पहले से वृत्तांत चल पड़ा हो, यानी किसी कारण से वो प्रसिद्ध हो, प्रसिद्ध अच्छे काम के लिए नहीं, ठीक है। फिर ये नभ्य, लभ्य जो प्राप्त किया जा सके, सभ्य, लक्ष्य, भक्ष्य, भविष्य, काव्य, दिव्य, दिव्या, नव्य, नव्या, शल्य, प्रेष्य। प्रेष्य मतलब जिसे भेजा जाए, यानी दूत या सेवक, और प्रेषित मतलब भेजा हुआ, और प्रेषिती पाने वाला, और प्रेषक भेजने वाला। समझ गए सारे शब्द। फिर है सदस्य, रहस्य। शल्य का मतलब होता है चीर फाड़ करने वाली जो चिकित्सा होती है, जिसको बोलते हैं ना ऑपरेशन, उसको हिंदी में बोलते हैं शल्य क्रिया, यानी सर्जरी, ठीक है ना, शल्य। अब आगे देखो, प्रालय होता है तुषार या बर्फ, प्रालय, प्रालय, यह प्रलय। दोबारा देखो, प्रालय, प्रलय, विलय, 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 ठीक है। प्रालय मतलब तुषार या बर्फ, और विलय मतलब जो पदार्थ घुलता है वो विलय पदार्थ, जो घुल सकता है वो विलय, और विलय है ये विलय, और ये विलय, विलय होता है घुलनशील या समा जाना या घुल जाना, ठीक है। लय यानी गति। मानदेय, मानदेय होता है परिश्रम की जो दिहाड़ी मिलती है ना, उसको बोलते हैं मानदेय। देय, पेय, पेय पेय, ठीक है। ये है पेय है संस्कृत से, आजकल हिंदी में इसका विसर्ग हटाकर प्रयोग कर लेते हैं कई जने। तो पेय होता है पदार्थ है जो दूध को भी बोल देते हैं, पानी को भी बोल देते हैं, ठीक है। इसी से पयोद बन जाता है बादल, ठीक है, पयोज बन जाता है कमल, ठीक है ना, पेय से बना है वो, क्योंकि पेय पानी को भी बोल देते हैं। फिर परिमेय, जो पी बटा के रूप में होती है ना संख्याएं, परिमेय। विजय, ये है अविजय, विजय जय जय, ये जय जय, ये जय जय जय, विजय।
अविजयी, जिसको कोई हरा नहीं सकता, इसको बोलते हैं अजय, अजय रहना, अजय, ठीक है। ये है गेय, जिसको गाया जा सके, गेय, गेय पद यानी गाया जाने वाला पद, जिसको नहीं गाया जा सके। ये है अज्ञेय, सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन, वात्स्यायन, अज्ञेय, ठीक है ना, जिसको जाना नहीं जा सके। अनुनय विनय, विनम्र प्रार्थना करना। दया देय मतलब देय प्लस में अदेय, तो दीर्घ संधि हो गई यहाँ, देय और अदेय, एक तो दिया जाने योग्य, एक न दिया जाने योग्य, दोनों शब्दों को मिला दिया। जैसे आता ना अचर और चर, चर संख्या और अचर, लेकिन इसने क्या किया, ए के साथ इधर मिला दिया तो ये हो गया चराचर, तो क्या हो गया चर प्लस में अचर, तो ऐसी दया देय बना दिया। अनुमेय, जिसका अनुमान लगाया जा सके, अनुमेय। ध्येय, ध्येय मतलब जिसको ध्यान में रखा जाना चाहिए या लक्ष्य मान लो। श्रेय श्रेष्ठ, प्रेय प्रिय, ठीक है ना, श्रेय प्रेय। आंजनेय, अंजनी का पुत्र यानी हनुमान जी। दासेय, दासी का पुत्र। आग्रेय, जिसको सूंघा जा सके। गौरैया, गौरैया। दत्तात्रेय, दत्ता याद और है, दत्तात्रेय, दत्तात्रेय। आतिथेय यानी मेहमान, मेहमानबाजी करना, जैसे मेरे घर कोई आया है तो मैं आतिथेय करूंगा उसका, ठीक है ना, आतिथेय, ठीक है ना। एक तो होता है अतिथि, वो होता है मेहमान, अतिथि का जो आदर सत्कार किया जाता है वो होता है आतिथेय, ठीक है। धानेय, अस्तेय, अस्तेय होता है चोरी नहीं करना। दत्तात्रेय तो कैसे बनाइए, दे फिर ए, ते फिर एक ते और फिर आ, फिर त्रेय, ते रे ए और ये ए, त्रेय, क्षत्रिय, ठीक है ना।
सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। जय हिंद, विजयी हिंदी।